हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट फ्रूट केक, जिसे देखते ही आपके मुंह में पानी आने वाला है और इस वीडियो को देखने के बाद आप रुक नहीं पाएंगे।
रुको तुम।
ला हम खिला रहे, हाथ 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 गंदे नहीं, हम खिला रहे, पापा खिला रहे लोग।
गाइस रेसिपी बहुत ही सिंपल होने वाली है, बस ज़रूरत है कुछ चीज़ें याद रखने के लिए, तो उसके लिए वीडियो ज़रूर पूरा देखिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल bigmoodygirl.
तो चलिए अब हम ले लेते हैं एक कप पानी। पानी गर्म हो जाए तो उसके बाद हमें इसमें डाल लेती हैं वन थर्ड कप शुगर, मतलब आधे कप से थोड़ा ज़्यादा। तो गाइस जब ये घुल जाए तो हमें गैस की फ्लेम को कर देना है ऑफ। और अब इसमें हमें डालना है मिल्क पाउडर। तो मैं दो कप मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। गाइस हमने गैस को इसलिए बंद कर दिया है क्योंकि ये मिक्सचर हमारा नीचे से जलने लगेगा। तो अगर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं तो ये प्रोसेस करने में हमें आसानी हो जाएगी। तो गाइस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है कि इसमें एक भी लम्स ना रह जाएं। तो गाइस अब हम फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और अब इसे मिक्स करते हैं। जैसे ही हम फ्लेम को ऑन करेंगे तो गाइस दस से पंद्रह सेकेंड में ही हमारे जो इसमें एक दो लम्स दिख रहे हैं तो ये सारे डिज़ोल्व हो जाएंगे। तो गाइस लीजिए, गाइस हमें गैस की फ्लेम ऑन करने के बाद हमें इसे आधा से एक मिनट लगेगा और इसे हमें धीमे आंच में ही पकाना है। तो गाइस करीब एक मिनट हो गया है और ये अच्छे से गाढ़ा भी हो गया। हमें इसकी यही कंसिस्टेंसी चाहिए है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे साइड में रख देते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमें चाहिए है आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा गुनगुना पानी। और गाइज़ ये मैंने लिया है रोज़ सिरप, मतलब रूह अफ़ज़ा। गाइज़ इससे हमारे केक का स्वाद ना बहुत ही अच्छा आने वाला है, साथ ही साथ ये बहुत ही देखने भी अच्छा लगेगा। तो गाइज़ मैंने इसे अच्छे से डिज़ोल्व कर लिया है और ये देखिए, तो गाइज़ ये हमारा रोज़ सिरप बनके तैयार हो गया है। तो मैं इस तरह का एक बर्तन ले लेती हूँ केक बनाने के लिए। आप चाहे तो इस तरह के डोंगे का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह का जो हल्दीराम के डिब्बे आते हैं जो सोन पापड़ी के गाइस, उसमें भी आप बना सकते हैं। तो गाइस केक बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं इन रस्क का। गाइस रस्क बहुत ही ईजिली आपके पास की किसी भी किराना शॉप में अवेलेबल हो जाएंगे। तो इसे हमें इस तरह रोज़ सिरप में डिप कर लेना है दो से तीन सेकेंड के लिए और अब इसे हमें इसे बर्तन में अच्छे से सेट कर लेना है। तो फ्रेंड इस तरह हमें इन्हें सेट कर लेना है। और अब हमने बनाया था जो कंडेंस मिल्क, उसका यूज़ करेंगे हम। गाइस अगर आपके पास पहले से ही कंडेंस मिल्क है तो आपको जो पहले प्रोसेस हमने किया है वो प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब एक से दो चम्मच कंडेंस मिल्क हम इसमें ऊपर अच्छे से लगा देते हैं। फ्रेंड्स अभी मेरा ट्राइपॉड मेरे पास नहीं है तो मैं अपने एक हाथ से कुकिंग कर रही हूँ और एक हाथ से कैमरा को, फ़ोन को पकड़ी हूँ। तो गाइस थोड़ा सा इसमें हिल रहा होगा तो उसके लिए I am so sorry, थोड़ा सा प्लीज़ एडजस्ट कर लें। तो गाइस ऊपर से हमने दूसरी टोस्ट की लेयर फिर से लगा दी है, वैसे ही रोज़ सिरप में डिप करके, और ऊपर से हमने इसमें डाल दिया थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा, इससे हमारे केक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो गाइस अब जो बाकी का कंडेंस मिल्क बचा था इसे हम अच्छे से इसमें कोट कर देते हैं।
गाइज़ इस तरह के केक बहुत ही सिंपल हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, बहुत ही कम सामान के साथ। और गाइज़ इस तरह के केक आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर बना के देखें। तो गाइज़ मैंने इसे सेट कर दिया है, अच्छे से लगा दिया और थोड़ा सा टैप कर दिया है। गाइज़ इसे मैं फ्रूट्स के साथ डेकोरेट कर रही हूँ। अगर आपके पास फ्रूट नहीं है, ड्राई फ्रूट्स हैं या कुछ और भी है तो आप इसे उस तरह भी सर्व कर सकते हैं। अब मैं डाल देती हूँ कुछ कटे हुए मैंगोज़। अभी मैंगोज़ का सीज़न भी चल रहा है। गाइस इसे हम डेकोरेट करने के बाद इसे फ्रीज़ में रखेंगे एक से दो घंटे के लिए। गाइस जब ये ठंडा हो जाएगा और ये मैंगोज़ के टुकड़े हमारे मुंह में पड़ेंगे ना, तो ये मैंगो आइसक्रीम का टेस्ट भी देंगे। तो गाइस दो घंटे हो गए हैं। गाइस मैंने इसे ढक के रख दिया था, मतलब इसका ढक्कन बंद कर दिया था, तो ये ऊपर से जो फ्रूट्स का इसमें पानी आ गया है, तो ये ऊपर से आपको थोड़ा सा गीला गीला लग रहा होगा, पर गाइस इसके टेस्ट में इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो आप इसे इस तरह आसानी से निकाल लें। तो लीजिए गाइस हमारा केक बन के रेडी हो गया है। तो गाइस अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है या फिर कॉर्नफ्लोर पाउडर नहीं है, तब भी इस केक को आप बहुत ही आसानी से इस तरह बना सकते हैं। फ्रेंड्स मैं इसे काट के आपको दिखा रही हूँ ये कितना सॉफ्ट है। और गाइस इस तरह आप भी वेट नहीं कर पाएंगे बनने के बाद, जिस तरह ये मेरा बेबी नहीं कर पा रहा है।
ला हम खिलाए हाथ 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 गंदे नहीं हम खिला रहे पापा खिला रहे लो।
तो गाइस अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो लाइक करने के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर अभी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.